जय हिंद दोस्तों, आज हम फिर से जो है SSC mts, जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इसका एग्जाम जो है काफ़ी ज़्यादा करीब आ चुका है, तो हम एक विशेष सीरीज, जी हाँ दोस्तों, एक हम विशेष सीरीज चलाए हुए हैं एक हफ्ते की। हम इसमें ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा बार, आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा बार ये क्वेश्चन आपके SSC MTS exam में जो है पूछे जा चुके हैं और इन्हीं क्वेश्चंस की जो है पूछे जाने की पूरी संभावनाएं नजर आ रही हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर, और पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका और कई बार यह परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो पहला प्रश्न आपका है कि ब्रिटिश सांसद का सदस्य बनने वाला, ब्रिटिश सांसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? जी हाँ दोस्तों, कई बार यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी। जी हाँ दोस्तों, दादा भाई नौरोजी थे जो आप कह सकते हैं कि ब्रिटिश सांसद का सदस्य, मतलब पहले सदस्य वही बने हुए थे। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। ये प्रश्न भी आपका काफी ट्रेंडिंग है और यह प्रश्न आपका जो है SSC, अगर SSC का कोई भी एग्जाम हो रहा है, चाहे आपका cgl का हो, चाहे mts हो, चाहे टेन प्लस टू का हो, चाहे सीबीओ का हो, तो ये क्वेश्चन ऐसा है कि इसका आना जो है हंड्रेड परसेंट कंफर्म माना जाएगा। तो यह आपका प्रश्न आपका है कि महात्मा गांधी, महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर, मतलब यह उक्त जो है किसने कही थी? तो Winston Churchill, option A Winston Churchill ने ही जो है महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था। तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा और काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका यह भी है कि इनकलाब, जहां दोस्तों इनकलाब का नारा किसने दिया था? तो ऑप्शन सी भगत सिंह, भगत सिंह के द्वारा जो है इनकलाब का नारा दिया गया था। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, मोस्ट इंपॉर्टेंट कह सकते हैं कि आप जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस सीरीज में आपको जो है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ऐसे क्वेश्चन जो है SSC बार बार पूछता रहता है। अगर बात की जाए इस प्रश्न की, तो भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? जी हाँ दोस्तों, भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो ऑप्शन सी चार्ल्स विल्किंस। जी हाँ दोस्तों, चार्ल्स विल्किंस ने जो है सबसे पहले, जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले जो है भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया हुआ था। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। आपका अगला प्रश्न आपका है कि गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है कि गांधी जी, गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? तो ऑप्शन सी भगवत गीता। जी हाँ दोस्तों, भगवत गीता को जो है महात्मा गांधी जी ने अपनी माता माना हुआ था। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। आपका अगला प्रश्न आपका है कि प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत, जी हाँ दोस्तों, प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह रचना जो है किसने की थी? तो option D, option D Ram Prasad Bismil. जी हाँ दोस्तों, यह जो स्लोगन है यह किसका है? तो राम प्रसाद बिस्मिल जी का है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह क्वेश्चन और कई बार SSC की परीक्षाओं में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को ज़्यादा से लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। यह प्रश्न आपका है कि ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह, जी हाँ दोस्तों बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है कि भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था। तो इस प्रश्न का तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। जी हाँ दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके दादा भाई नौरोजी। तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही जो है भारत का आर्थिक अपवाह सिद्धांत जो है दिया गया था। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा कि ब्रिटिश सांसद का, जी हाँ दोस्तों ब्रिटिश सांसद का सदस्य बनने वाला पहले व्यक्ति कौन थे? तो ऑप्शन आप कह सकते हैं कि ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी को ही जो है पहला सदस्य बनाया गया था। अगर बात की जाए अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न आपका है और काफ़ी इंपॉर्टेंट, जी हाँ दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न यह भी आपका है और कई बार यह प्रश्न आपकी परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है कि भारत में राष्ट्रीय आय का, जी हाँ दोस्तों भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, तो किया किसने था? तो ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। जी हाँ दोस्तों सबसे पहले भारत में जो है राष्ट्रीय आय का आकलन दादा भाई नौरोजी के द्वारा जो है किया गया था। तो ये सब आप कह सकते हैं कि वेरी इंपॉर्टेंट, जी हाँ दोस्तों काफ़ी मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि SSC MTS जो आपकी परीक्षाएं कुछ दिन में स्टार्ट होने वाली हैं, तो ये आखिरी दिनों में हम जो है बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको करा रहे हैं। तो आप अगर इन वीडियो को पूरी तरीके से तैयार करके जाएंगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन, जी हाँ दोस्तों आपका सिलेक्शन जो है काफ़ी आसानी से इस बार SSC MTS में हो सकता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।